तो The Games Unboxing एक नई सीरीज लेके आ चुका है, जिस सीरीज के अंदर यदि पैरेंट्स को चाहिए कि वो अपने बच्चों के साथ में बैट के गेम खेलना चाहते हैं, शाम को ओफिस से आने के बाद में या फिर छुट्टी वाले दिन, तो वो कौन से गेम्स हैं जो वो उनके सा Going to Boston गेम को खेलने के लिए हमें चाहिएँगे तीन टाइस, एक हमको चाहिएगा पेपर और एक हमको चाहिएगा पैन इस गेम को कितने भी प्लेयर्स खेल सकते हैं तो गेम को start कौन करेगा तो या तो youngest प्लेयर्स को हम start करा सकते हैं या फिर अगर हम चाहें तो एक dice को लेंगे और दौनों प्लेयर्स बारी बारी से इसको scroll करेंगे जैसे मेरे 5 आए हैं अब P2 इसको roll करेगा उसके 2 आए हैं तो गेम में जो start करेगा वो P1 करेगा score sheet गेम में बराबर काम में आने वाली है प्लेयर को game start करने के लिए सबसे पहले 3 और dice roll करनी पड़ती है और जो उनमें highest नम्मर आता है उसको वो रख लेगा बाकी 2 dice से roll करेगा फिर उसमें जो highest नम्मर आएगा उसको वो रख लेगा और फिर last की तीसरी dice को roll करेगा और फिर जो नम्मर आएगा वो उसको रखना है तो इस तरीके से player 1 का score हो गया है वो हो गया है 11 अब player 2 की बारी तो 5 आया है highest फिर 6 आया है फिर 5 आया है फिर 3 फिर 6 तो इस तरीके से हो गया है 15 फिर 2 score हो गया 14 गेम इसी तरीके से चलता रहेगा जो भी player का score 100 पहुच जाएगा वो गेम को विन कर जाएगा तो बहुत ही आसान गेम है यदि आप एक parents है तो इस गेम को अपने बच्चों के साथ जरूर खेलिएगा खेलने में उनको बहुत मज़ा आएगा यदि आप कोई get together parties कोई birthday parties वगेरा कर रहे हैं तो आप इस गेम को introduce कर सकते हैं सबके साथ में बहुत मज़ाता है बहुत simple है आप को going to watch some game कैसा लगा यदि गेम पसंद आया हो तो दीगेम सनोकसिं चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए इसी तरहीं की बहुत सारी और वीडियोस देखने के लिए